नमस्कार, स्वागत है आपका यूटूब मॉम चानल में फ्रेंड्स, यूटूब मॉम चानल पर हम आपको वो सारी जानकारिया अपलंद करवाते हैं, शेयर करते हैं जिनसे की आप अपनी प्रेगनेंसी को अपने जीवन का बेस्ट एक्सपीरियंस बना सके, बहतरीन बना सके इसी क्रम में शरीर में होने वाले कुछ बदलाओं से जुड़े, कुछ facts, कुछ बाते, आज आपसे शेयर करने वाली हूँ, वो specially focused हैं breast पे कि प्रेगनेंसी में breast में changes होते हैं, सब भी महिलाओं को होते हैं क्योंकि breast को body, hormonal तरीके से prepare करती है, ducts, milk की ducts prepare होती हैं ताकि बच्चे के जर्मित से मा, बच्चे को दूर पिला सके लेकिन इसी दुरां कुछ ऐसे uneasy symptoms भी होते हैं, जिनको कि अगर महिलाओं नहीं जानती हैं, तो जेलती रहती हैं और उनकी problem complicated हो जाती है, ऐसे चार लक्षन, उनके कारण, और home remedies कि कब आपको क्या action लेना चाहिए, वो सारी सरल भार्षा में आज आज आपसे share करने वाली हू तो ब्रेस्ट में कौन से changes अच्छे हैं, कौन से changes आपको दर्शाते हैं कि आपको कुछ जादा problem हो सकती है, सबसे पहले चीज़ ब्रेस्ट में लंप होना, ये गलत नहीं है, प्रेगनेंसी में आपको ब्रेस्ट थोड़े जादा lumpy feel होंगे, it's okay, बट अगर लंप जहां प प्रेगनेंसी के दौरान आपको ठीक करना होता है, आपको सक्षे मेथड से इसको बाहर निकालना होता है, और अगर आपने इस प्रिधान नहीं दिया तो फीड करने समय आपको बहुत जादा परेशानी हो सप्यर बच्चे को फीड नहीं करा पाएंगे, कई बार कि प्रेश आपको ठीक माई रहर नहीं करेंगे, प्रगनेंसी की मही ये छाओगे, प्रेश के लिए निपल से थोड़ा आपको ब्लड हो ये दिस्चार्ज के साथ आपनेंसी है तो ये भी एक डिंजर साइन नहीं हो जिस पे आपको अटेंसे जाना चाहिए और इस, आपको को समझना चाहिए, भॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, लेकिं, कई बार चुटी चुटी प्रब्लम्स होती है, जैसा कि सिस्ट हो जाती है, तो उसको आप खुद ठीक कर सकती है, उसको समझें कैसे, क्या वो सिंपल है, या कोई क्रिटिकल कंडिशन है, इसके लिए वीडियो होती है, इसी क्रम ब्रेस्ट के अंदर कुछ सिस्ट जैसे भी सारचने बनती है, नॉन कैंसरोस यानि कि बिनाइन ट्यूमर्स भी हो सकते हैं ब्रेस्ट के अंदर, कई बार जब लैक्टेशन के लिए यानि की फीडिं, बेभी फीडिंग के लिए डियूरिं प्रेश्ट की नदियां, दूद की नदियां तयार हो लिए तो कोई अगर अब्स्ट्रक्शन पुखावट आ जाती है, तो वहां पे एक सिस्ट सी बन जाती है, कठान सी बन जाती है, कई बार महिलाओं को ब्रेस्ट के टिशू में इंफ्रेक्शन होता है, जिसमें की रेटनेस होती है, थ तो क्या करना चाहिए, सबसे पहले इन चीज़ों में, आपका एक्शन, आपकी प्रॉब्लम की टाइप पर डिपंड करेगा, यान कि अगर आपको सिस्ट है, तो कई बार ऐसा होता है, कि होर्मोनल चिंजिस की वज़े से सिस्ट आती है, बनती है, लेकिन थोड़े टाइम फोग खुद बहुद ठीक हो जाती है, आपको उसको लेखे रह लेकिन अहीं लेना है, वो बिलकूल प्रॉब्लम के बाद नहीं है, इन फ्रेस्ट नहीं लेना वो खुद बहुद ठीक हो जाती है, अपने खान पान, एक्सरसाइस, वाट इंडर, फाणी की मानतरा पर ध्या इसके अलावा हलका मसाज आप करके देख सकते हैं उससे भी आपको कई अराम मिल जाएगा अगर पानी अच्छे से पीए तो भी आपकी कई सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो सकती हैं आपकी लिए प्रेगनशी में सबसे इंपॉर्टेंट है अपने बीबी के लिए अम्लेटिक फ्रूट के लिए भी अपने होर्वोनल ब्लाइल के लिए भी और ब्रेष्ट में होने वाले चेंज़ेज के लिए भी वॉक जरूर करें वॉक करने से आपको स्ट्रेस नहीं बढ़ेगा, वॉक करने से आप स्ट्रेस फी रहेंगी, एक और बहुती डिफरेंट बात है कि जो मॉदर्स दूरी प्रेटनेसी बहुत जादा इंसिक्यूर रहती हैं, उनको ब्रेस्ट मिंसेस्ट होना, लंप होना, ऐसी ब्रेस्ट रिले सके, उमीद करती हूं कि यह जानकारी आपको अवेर करेगी और आपको अच्छे जरूर लगी होगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जोटिफिकेशन बेल को दबाना और बलकुल नहीं मिलते हैं अगले एपिसोड में, टेक केर बबारी